Good morning class, this is AMRA NAZ. I am your science teacher. Today is your science turn. So take out your science book. Page number 15, chapter number 4, जल। जल होता है पानी। हमें सब जगह जल प्राप्त होता है। सभी जीवित प्राणियों के लिए जल आवश्यक है। हमारी पृथ्वी के अधिकांश भाग लगभग इकहत्तर इकहत्तर परसेंट जल है। जितने भी जीवित लोग हैं, जो लोग जिंदा हैं, जीवित जो लोग हैं, जो सांस लेते हैं, उन सभी के लिए जल की आवश्यकता होती है। जल स्वादहीन, गंधहीन एवं रंगहीन होता है। मीन्स पानी जो है ना तो उसमें कोई टेस्ट होता है, ना उसमें कोई स्मेल होती है और ना ही उसमें कोई कलर होता है। हमें पीने, नहाने, भोजन पकाने, कपड़े धोने, सफाई के लिए एवं अन्य कई कार्यों के लिए जल की आवश्यकता होती है। जल के बिना जीवन नहीं है। जल तीन रूपों में मिलता है, ठोस, द्रव और गैस। ठोस के रूप में जल किस तरह से मिलता है? देखिए, जब जल जमता है तो ये बर्फ़ में बदल जाता है, उसे हम क्या बोलते हैं? ठोस। ठोस के रूप में जल। द्रव के रूप में जल, जल नम एवं बहने वाला होता है। ये जल का वह रूप है जिससे हम सभी परिचित हैं। हम जल का उपयोग विभिन्न प्रकारों में करते हैं, जैसे धोना, पीना आदि। वो कौन सा जल होता है? द्रव के रूप में जल। गैस के रूप में जल क्या होता है? जल वाष्प हमें चारों ओर, हमारे चारों ओर वायु में उपस्थित रहती है। हम इसे नहीं देख सकते। जब हम जल को उबालते हैं तो जल द्रव में, गैस या जल वाष्प में बदल जाता है। आपने देखा होगा जब आप, जब पानी उबलता है तो उसमें भाप निकलती है। वो जो भाप होती है वो होती है हमारी गैस यानी जल वाष्प। तो गैस के रूप में जल हमारा इस तरह से होता है। जब जल वाष्प कुछ ठंडी होती है तो हम इसे वाष्प के रूप में देखते हैं। यदि आप उबले जल के ऊपर ठंडी प्लेट रखते हैं तो आपको उसके नीचे जल की कुछ नन्ही बूंदें दिखाई देंगी। ये जलवाष्प है जो पुनः जल में बदल जाती है। जब पानी बॉईल होता है तो आप उसके ऊपर जिस बर्तन में आप पानी गर्म करते हो उसे आप ढक दो, फिर जब आप देखोगे उसे तो उस पर पानी की छोटी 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 बूंदें होती हैं, तो वो क्या कहलाता है? जलवाष्प। ठोस के रूप में जल मीन्स ये जो बर्फ़ होती है ये ठोस के रूप में जल होता है। द्रव के रूप में जल बहने वाला जल जो हम मोस्टली यूज़ करते हैं। गैस के रूप में जल मतलब भाप जो होती है, जब हम उबालते हैं तो जो भाप जो होती है वो हमारा गैस के रूप में जल होता है। अब जल चक्र क्या होता है? जल की गति, जल की गति की वह प्रक्रिया जिसमें जल जल की गति की वह प्रक्रिया जिसमें जल भूमि से आकाश में एवं पुनः भूमि पर आ जाता है, जल चक्र कहलाता है। इस प्रक्रिया से भूमि के द्वारा जल का उपयोग एवं पुनर्चक्रण होता है। सूर्य के ताप के कारण महासागरों, नदी नदियों, झीलों, जहाँ यहाँ तक कि आपके चारों ओर स्थित जल गर्म होकर वाष्प बन जाता है। जब जल गर्म होता है तो ये द्रव से गैस में बदल जाता है। इस गैस को जलवाष्प एवं प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। पौधे भी जलवाष्प निकालते हैं। जब जलवाष्प बनती है तो ये हवा में ऊपर उठकर एकत्रित होकर बादल बन जाती है। वहाँ जलवाष्प ठंडी होती है एवं द्रव के रूप में पुनः जल में बदल जाती है, उसे संघनन कहते हैं। उसके बाद ये जल वर्षा के रूप में पुनः जल में जल बन जाती है, इसे संघनन कहते हैं। इसके बाद ये जल वर्षा के रूप में भूमि पर आ जाता है। वर्षा का जल पुनः बहते हुए नदियों, तालाबों, झीलों एवं महासागरों में पहुंच जाता है। इसके बाद पुनः ये जल जल ये पुनः ये जलवाष्प बनकर ऊपर उठता है। इस प्रक्रिया को जल चक्र कहा जाता है। ये एक निरंतर होने वाली प्रक्रिया है। अभी आपको बताया कि जल चक्र क्या होता है, इसी तरह से ये पिक्चर में समझाया गया है। जब आप इसे पढ़ेंगे इस पूरे पैरे को तो आपके ये समझ आ जाएगा। ये आपके क्वेश्चन आंसर्स हैं जो आपको अपनी कॉपी पे करने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, जल का स्वभाव कैसा है? अभी हमने पढ़ा है कि जल स्वाधीन, गंधहीन और रंगहीन होता है। क्वेश्चन नंबर टू, जल हमारे लिए क्यों आवश्यक है? इसका आंसर आप लिखेंगे यहाँ से। सभी जीवित प्राणियों के लिए जल आवश्यक है। हमें पीने, नहाने, भोजन पकाने, कपड़े धोने, सफाई के लिए एवं अन्य कई कार्यों के लिए जल की आवश्यकता होती है। जल के बिना जीवन नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री, जल के तीन रूप कौन से हैं? आप यहाँ से इसका आंसर लिखेंगे। जल तीन जल तीन रूपों में मिलता है, ठोस, द्रव और गैस। जल चक्र किसे कहते हैं? इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे। जल की गति की वह प्रक्रिया जिसमें वे भूमि से उठकर आकाश में एवं पुनः आकाश से भूमि पर आ जाता है, उसे जल चक्र कहते हैं। एंड आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, बाष्पीकरण किसे कहते हैं? इसका आंसर लिखेंगे आप यहाँ से यहाँ तक। ये वर्क आपको अपनी कॉपी में करना है एंड इसे आपको बुक में ही अपनी कंप्लीट करना है।